दोस्तों जैसे कि आप थंबनेल और टाइटल देखकर समझ गए होंगे कि आज की वीडियो जो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर है या आपका चैनल है यूट्यूब पे, तो आज की वीडियो केवल आप ही के लिए है। आज की वीडियो आपके चैनल से रिलेटेड ही है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, एंड तक देखिए, जिससे आपसे कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी करे वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं बता दूं, अगर आप एक यूट्यूबर है, चाहे आपके चैनल पे अभी सौ सब्सक्राइबर हो, पाँच सौ सब्सक्राइबर हो या एक हजार सब्सक्राइबर हो या एक लाख सब्सक्राइबर हो या एक मिलियन सब्सक्राइबर हो, हर एक को सब्सक्राइबर को आने में बहुत ही ज्यादा मेहनत लगती है। और अगर आप अपने चैनल पे रेगुलर रहते हैं, रेगुलर वीडियो डालते हैं, तो एक वक्त ऐसा आता है जब हमारा चैनल ग्रो भी हो जाता है और धीरे धीरे इसमें करके वीडियो में व्यूज भी आने लग जाते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं बता दूं, जब हमारा चैनल ग्रो हो रहा होता है तो ऐसे में हमें अपने चैनल से काफी ज्यादा उम्मीद लगती है। लेकिन यहाँ पर मान लीजिए अगर आपके चैनल का जो एक्सेस है वो आपसे छीन जाए, यानी कहने का मतलब ये है कि कोई आपके चैनल का पासवर्ड चेंज कर दे या कोई हैकर है वो चैनल को हैक कर ले, मतलब किसी भी तरह से जो आपका चैनल का जो एक्सेस है वो आपसे छीन जाए, तो ऐसे में जिसका जो चैनल होता है वो काफी ज्यादा परेशान हो जाता है, क्योंकि उस चैनल पर उसने काफी ज्यादा मेहनत करी होती है। जब चैनल हैक हो जाता है या एक्सेस छीन जाता है तो जिसका भी चैनल होता है वो काफी ज्यादा उदास हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर एक ही उपाय बचता है, जिसका भी चैनल हैक होता है तो वो क्या करता है, वो ट्विटर में जाके टीम यूट्यूब को ट्वीट करता है, जिससे जो उसका चैनल है वो वापस आ जाए। तो जब यूट्यूब टीम का ट्विटर में रिप्लाई आता है उसके पास, तो वो आपके चैनल से रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन मांगती है। जी हाँ, कुछ इंफॉर्मेशन मांगती है। अगर वो इंफॉर्मेशन आप सही सही उनको दे देते हैं तो उससे काफी ज्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं कि जो आपका चैनल जो हैक हुआ है वो रिकवर हो जाए। और ऐसे भी काफी सारे चैनल देखे गए जिनका चैनल हैक होता है और टीम यूट्यूब को ट्वीट करते हैं ट्विटर पे, और जब यूट्यूब टीम उनको मैसेज करती है तो उनसे कुछ इन्फॉर्मेशन मांगती है, लेकिन उस टाइम उनको अपने चैनल से रिलेटेड वो इन्फॉर्मेशन मालूम नहीं होती, तो इसलिए जो उनका चैनल है वो परमानेंटली डिलीट हो जाता है या हैक हो जाता है, वो रिकवर नहीं हो पाता। तो इस केस में उनको काफी ज्यादा परेशानी होती है। तो आज की वीडियो में मैं आपको वही इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ जिसको आपको अलग से उसको नोट करके आपको कहीं सेव कर लेना है, जिससे अगर कल को आपका youtube channel hack होता है या एक्सेस छीन जाता है तो वो इन्फॉर्मेशन आपके काम आएगी। और बाकी मैं आपको अपने कंप्यूटर की स्क्रीन में लेकर चलता हूँ जिससे आपको सही तरह से समझ में आए। और जो भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताने वाला हूँ तो वो सारी इन्फॉर्मेशन आपके चैनल पर ही है। मैं बताता हूँ आपको कि कैसे कैसे आपको नोट करना है और आपको अलग से कहीं पर नोट कर लेना है जिससे आप उसको सेव रख पाए। और बाकी अगर आप मोबाइल में कर रहे हैं तो मोबाइल में आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करके डेस्कटॉप मोड ओपन कर लेना है, तब आप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों कंप्यूटर की स्क्रीन पे चलते हैं।
दोस्तों सबसे पहले जो आपका चैनल का जो यू आर एल होता है उसको आपको कॉपी कर लेना है। तो सबसे पहले आपको यूट्यूब में अपना चैनल को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मैं अपना चैनल सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मेरा चैनल आ गया, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। फिर यहाँ पर जो मेरा चैनल है इधर ओपन हो गया। तो ऊपर देखेंगे ये जो यू आर एल आ रहा है तो ये कस्टम you R L आ रहा है। ये जो आपका चैनल का जो ओरिजिनल you R L होता है वो नहीं है, ये कस्टम you R L है। अगर आपने अपने चैनल पर कस्टम you R L को सेट कर रखा होगा तो इधर आपको ऊपर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको दोनों यू आर एल को कॉपी कर लेना है। अगर आपने अपने चैनल पर कस्टम you R L को सेट कर रखा है तो उसको भी कॉपी कर लेना है। तो जैसे इधर मैंने अपने चैनल पर कस्टम you R L को सेट कर रखा है तो इसको भी मैं कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ से कॉपी करा और जहाँ पर भी आप नोट कर रहे हैं तो वहां पर नोट कर लेना है। जैसे इधर मैंने ये नोट पैड में बना रखा है तो ये कस्टम you R L इधर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर मैं इसको इधर पेस्ट कर देता हूँ। अगर आपने भी कस्टम you R L को बना रखा होगा तो उसको भी आपको नोट कर लेना है। और फिर जो आपका चैनल का ओरिजिनल you R L होता है उसको कॉपी करना है। तो उसको कैसे कॉपी करेंगे वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले ये जो चैनल का जो आइकन है इस पे क्लिक करना है और यहाँ पर your channel है, इधर देख सकते हैं लिखा हुआ है your channel, इस पे क्लिक कर देना है। तो अब यहाँ पर ऊपर देखेंगे, अब यहाँ पर कस्टम you R L नहीं आ रहा, अब जो आपका चैनल का जो ओरिजिनल you R L होगा वो इधर आएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है you C x, तो ये जो आपका चैनल का जो ओरिजिनल you R L होता है वो है ये। तो इसको आपको जरूर से जरूर कॉपी कर लेना है। वो ओरिजिनल you R L मांगता है क्योंकि ज्यादातर देखा गया जो यूट्यूब है वो आपके चैनल का ओरिजिनल you R L मांगता है, ना कि custom you R L. Custom U R L बहुत ही कम मांगता है, पर ज्यादातर देखा गया है जो चैनल का जो ओरिजिनल you R L होता है वो मांगता है यूट्यूब। तो इसको मैं यहाँ से इधर ये कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको नोटपैड में इधर पेस्ट कर देना है। तो आपको दोनों आपको नोट कर लेना है, कस्टम you R L भी, ओरिजिनल चैनल you R L, जिससे यूट्यूब आपसे कुछ भी मांगे तो वो चीज आपके पास रहे। और जहाँ भी आप नोट कर रहे हो उसको नोट कर लेना। जैसे इधर मैं नोटपैड में नोट कर रहा हूँ, तो जब ये पूरा नोट हो जाएगा तब आपको उसको सेव करके फाइल को रख लेनी है। अब जो नेक्स्ट है वो है चैनल क्रिएट डेट, यानी आपने कौन सी डेट को चैनल बनाया था तो वो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। अपने चैनल पर आएंगे तो ये जो अबाउट वाला सेक्शन होता है इस पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं जिस दिन आपने अपना चैनल बनाया था तो वो डेट इधर आ जाएगी। कई बार क्या होता है, बहुत लोग होते हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं। यूट्यूब मांगता है आपसे चैनल क्रिएट डेट, लेकिन बहुत लोग क्या करते हैं कि जब उन्होंने यूट्यूब पे फर्स्ट वीडियो अपलोड करी थी तो वो वाली डेट दे देता है यूट्यूब को, तो वो चीज गलत है। आपने जिस दिन चैनल बनाया था अपना वो डेट डाल दिया। जैसे यहाँ पर है चौदह नवंबर दो हज़ार बीस। अब जरूरी नहीं है कि मैं चौदह नवंबर को ही वीडियो अपलोड कर दूंगा, चौदह नवंबर को तो मैंने अपना चैनल बनाया था। अब क्या पता मैं दो से तीन दिन के बाद वीडियो अपलोड करूँ या चार दिन के बाद अपलोड करूँ, लेकिन जो यूट्यूब है वो आपका चैनल का क्रिएट डेट मांगता है, मतलब किस दिन आपने अपना चैनल बनाया, तो वो डेट आपको यहाँ से मिल जाएगी। तो इसको यहाँ से आपको कॉपी कर लेना है और जैसे इधर मैं नोटपैड में नोट करूँ तो इसको यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। अब आपकी ये तीन चीज हो गई, custom U R L, original channel U R L और चैनल क्रिएट डेट। अब जो फोर्थ है वो है आपके चैनल का यूजर I D और चैनल I D. ये दोनों भी आपको पता होना चाहिए, जो आपका चैनल का यूजर I D क्या है और चैनल I D क्या है। तो वो बताता हूँ मैं आपको कहाँ से मिलेगा। तो इधर आप इधर चैनल पे आएंगे और यहाँ पर सेम वहीं पर ही चले जाना है। ये चैनल वाला जो आइकन है इस पे क्लिक कर देना है।
और यहाँ पर इधर एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा एक सेटिंग, ये सेटिंग है, इस पे क्लिक कर देना है। तो इस पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर या तो आप एडवांस सेटिंग में चले जाइए या तो इधर है व्यू एडवांस सेटिंग, दोनों एक ही ऑप्शन है, तो दोनों में आप किसी में भी एक पे क्लिक कर दीजिए। तो जैसे इधर मैं व्यू एडवांस सेटिंग पे क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं इधर आपका एक यूजर आईडी दिखेगा, एक दिखेगा आपको चैनल आईडी। तो ये दोनों को आपको कॉपी कर लेना है, इस पे क्लिक करना है, इसको सिलेक्ट कर लेना पूरा और राइट क्लिक करके आपको इधर ये कॉपी कर लेना है या कंट्रोल सी दबा लेना है आपको। तो ये कॉपी कर दिया और ये नोटपैड में आके आपको इधर ये पेस्ट कर देना है। और चैनल आईडी सेम वही है, इधर ये चैनल आईडी है तो सेम इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है और राइट क्लिक करके कॉपी कर लेना है आपको। और यहाँ पर चैनल आईडी के ठीक सामने यहाँ पर इसको ये पेस्ट कर देना है। और जो एक आखिरी बचा वो बचा आपका एडसेंस पब्लिशर आईडी। तो ये मैं बता देता हूँ आपको कहाँ से मिलेगा। तो जब इधर आप अपने चैनल पर आएंगे इधर, तो यहाँ पर मैनेज वीडियो है, इस पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मोनेटाइजेशन, तो इस पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पर नीचे हल्का सा नीचे करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम ऑप्शन। तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो आपके एडसेंस अकाउंट की जो पब्लिशर आईडी होगी वो इधर लिखी होगी, तो इसको आपको कॉपी कर लेना है। जो आपकी इधर पब्लिशर आईडी होगी वो लिखी होगी, तो इसको आपको कॉपी करके आप जहाँ भी नोट कर रहे होंगे वहां आपको नोट कर लेना है। जैसे इधर मैं नोट पैड में नोट कर रहा हूँ तो यहाँ पर राइट क्लिक करके इधर पेस्ट कर देना है। और जहाँ भी आप नोट कर रहे होंगे तो उसको सेव जरूर करना है, जहाँ पर वो हमेशा के लिए सेव रहे और डिलीट ना हो। और इसमें मैं एक बात और बता दूं, ये जो एडसेंस पब्लिशर आईडी है ये जब भी आपको देखने को मिलेगी जब आपका चैनल जो है मोनेटाइजेशन ऑन होगा। अगर आपका चैनल मोनेटाइजेशन ऑन नहीं है तो पब्लिशर आईडी आपको इधर देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि जब मोनेटाइजेशन ऑन होता है तो आपको एडसेंस अकाउंट लिंक करना होता है अपने यूट्यूब चैनल से, तो जो उसकी पब्लिशर आईडी होती है तो वो इधर आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन अगर आपका चैनल मोनेटाइजेशन ऑन नहीं है तो आपको ये नोट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वैसे भी ये ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये कुछ छह चीजें थी जो कि अगर आपके चैनल पे कुछ प्रॉब्लम आती है तो यूट्यूब आपसे यही सारी चीजें मांगता है और ये सारी चीज आपको पता होनी चाहिए। अगर आपने नोट कर रखा होगा तो आपको जरूर पता होगा, अगर आपने नोट नहीं कर रखा होगा तब आपको दिक्कत आएगी फिर। तो ये सब चीज आपको पता होना चाहिए अपने चैनल के बारे में।
अब दोस्तों मुझे उम्मीद है आपने सारी की सारी इंफॉर्मेशन नोट कर ली होगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है प्लीज इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। यदि अगर आप चैनल पर नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी यूजफुल वीडियो इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी।